हेलो आईस कैसे हैं आप सब और आज इस स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सो यार 2018 के अंदर हमारे पास बहुत से स्मार्टफोन आए हर एक कंपनी से इस बार इस साल के अंदर हर एक कंपनी ने अपना पोटेंचल हम सभी को दिखा दिया यह है अपना एक नया कार्गर डिवाइच करने का सोच लिया है जिसका नाम होगा होफफुली ओपो एफनाइन प्रो होपफुली क्या सच में यह रखेंगे क्योंकि यूटूब पे जो है में पेज पे होम पेज पे इसकी एड चल रही है और 14-15 घंटों के अंदर इसको पर करीब करी 10 बड़ा भाई है मैं इसलिए बोल रहा है देखो सबसे पहले तो अब हाली के अंदर आया था मेरे सबसे मार्च एपरिल के अंदर एंड उस टाइम पर जब फोन आया तो उसी के साथ विवो ने वी नाइन भी निकाला था दोनों का कॉंपेटिशन टफ रहा जिस वैसे ओपो थोड़ा था पीछे रह रहा था पता नहीं क्यों लेकिन फोन बहुत ही जबरदस्ता मेरे असाब से लोगों ने वी नाइन उसके उपर प्रेफर करा लेकिन अब उसी को कायम रखने के लिए ओपो ने यह वाला फोन जे लांच करने का सोच लिया है जो कि F9 प्रो के अंदर यार जो आपको इंटरनल स्प्रेसिकेशन मिल रही है ना वो काफी हद तक ओपो एफ 7 जैसी ही है लेकिन आपको थोड़ी बहुत जो एडिट फीचर और रिवैम्ट डिजाइन अब लोगी जो फोन का डिजाइन है वो नहीं चेंज कर दिया आपकी बार और डिजाइन चें अच्छा फिर्ट नहीं है ना इस तरीके से जाएं पर बाता अच्छा अच्छा वॉड़ार जोटार और प्रोड़क नहीं मिलेगा फोड़ा वीड हो रहा है तो इस तरीके से तो इस बार उन्होंने थोड़ा ऐसी पब्लिक को निराने के लिए दो कामरा लगा दी है 16 प्रस तू में अब एक्सल के सेंसर हैं दोनों पीछे की साइड में और डिजाइन है और बहुत ही अच्छा लग रहा है और जो मेन इसका फीचर है डिजाइन का वह है वाटर डॉप स स्क्रीन तो सामने की तरह में आपको जो स्क्रीन मिल रहे है और बहुती फैंटास्टिक है और यहां पर नॉच नॉच जो आप लोग बोलते हो नॉच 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 मॉच जैसे अब लोगों पता होगा एसेंचल फोन जैसे आप देख पें इस तरीके आया था 2016 में शायद तो उस तरीके आपको डिजाइन इस फोन के देखने को मिल जाता है जो की मेरे साबसे अच्छा है यूनीक है और अदर स्मार्ट फोन से दिखने में लाइक आप लोगों लगा यार वडिया फोन है दिखने में सच मियारे बिचबरदस लगा दूसरे फोनों से तो अब यहा के आठ बहुतर सफे यूकलि होनके फॉन के इंदर जो नाइक हो यहा करहा है तो यह यह सिरु ऐसा इसमें यूऑस्भी अगर आप चार्ज करेंगे आपको दो वंटे का बैटरी बैकप मिलेगा त्यार वो देखने के बाद ही परशे लेगा किस तरीके से फोन की बैटरी का जो फास्ट चार्जर काम करता है और जो भी टेक्नालोजी ने पूट करिये वो तो जब आएगा जबी पचलेगा बाकि ज उसका प्रोसेसर नहीं बताया और रेम में बताई तो जो प्रोसेसर आपने अगर रियाल मीवन यूस करा है तब आपको पचलेगा इस प्रोसेसर की कितनी आ कह सकता हो पोटेंशल है तो इस प्रोसेसर को मैं देता हूं एक यूज फोन के तरह उने यह चीज़ लगा के तो यार यहां पर चार्जबी की रैम देख में मिलती है इस फोन के अंदर साइज सथ आपको 64GB की इंटरल शोज मिलेगी और MicroSD से आप उसे expand भी कर सकते हैं जो और फोन जाना overall में को बहुत बड़ी पैकेज लग रहा है ओपो की तरफ से तो यार यह तो बड़िया रहेगा बाकी इस फोन के प्राइज मेरे साप से मुझे लग रहा है कि 20 से लेके 22,000 रुपय का होगा क्योंकि यार ओपो चैस बास से प्ले करेगा और धीरे से वह बॉल को अपनी हिट करेगा क्योंकि ओनर और शौमी जो हैं अपने नहीं ने तंद सब्सक्राइब का बटन तो उसे क्लिक कर दो ग्रे करो अगर आज भी वीडियो नहीं होगी ना तो लाइक और शेयर बटन जोड़ दबादेना एंद मैं आपसे मिलता हूं एक ऐसी से लिड़ों के अंदर थैंक्स वाचिंग